नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चेर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक अलग तरह की आज जानकारी लेकर के जी हाँ, वैसे तो आप हमारे चैनल्स पे सुनते रहते हैं कि हम रेमेडिज होमेड रेमेडिज के दौरा आप सभी को इलाज बताते रहते हैं कि किन्ची जो को खाएंगे तो कैसे ठीक होंगे लेकिन आज की जो जानकारी है वो थोड़ा इससे हटके है अलग है हाँ इसका भी परपस वहीं है उदेश वहीं है कि आप बगैर दवा कराए खुद बखुद घर पे कुछ एक बिमारियों को कैसे ठीक कर सकते हैं क् कि स्वस्थ रहना बहुत जरूरी है हम सभी जानते हैं कि स्वास्थ की क्या उप्योगिता है किसी के भी जीवन में स्वस्थ रहना बहुत जरूरी है और स्वस्थ रहने के लिए कुछ एक चीज़ें करनी ही पड़ती है कई बार क्या होता है कि किसी की शादी में गए फंक् करना क्या है तो इसके लिए एक बेहद ही सस्टा कहें जिसमें की एक पैसा आपका नहीं लगना है बस कुछ वक्त लगेगा आपका और सही धंग से आप इस विधी को अपनाएंगे तो आपके आधेसर का दर्द या फिर सरदर्द कैसा भी सरदर्द हो वो दूर हो जाएगा रहत मिलेगे आपको ततकालिक हाँ अगर रिगुलर का है तो सबसे पहले तो हम हम हुर्त में ही जग जाना चाहिए और रात को सोने का आप नौ साढ़े नौ दस हाडली साढ़े दस शहरी करण है तो आप सो जाएं तो आपके लिए सबसे बहतर होता है आप दस के बाद सोते हैं तो यानि कि आप खुद बखुद बीमारियों को नियोता देते हैं शरीर को अनकंडिशनल बनाए रखने के लिए आप खुद जिम्मेदार होते हैं तो आएए आज हम आपको बताते हैं कि अगर आपके सर में दर्द है तो कैसे दूर करेंगे आपको करना क्या है कि अपने दाएं हाथ के अंगूठे और तरजनी के बीच में जो गैप है उसमें मां को आपको बाएं हाथ के अंगूठे और तरजनी उंगले से दबा करके दो से तीन मिनट तक रखना है सौफ्ट हैंड से आपको इसको दबाना है थोड़ा थोड़ा प्रेस करना है इसको एक्यूप्रेशर जी हां आज के हमारा यह जो टोपिक है इसी से रिलेटेड है एक्य गूठे और तरजनी उंगली के बीच में जो माश होता है इसको दबा के रखें इसको दबाने में एक सावधानी होती है कि आप इसको न बहुत तेजी से दबाएं और नहीं बहुत सोफ्ट दबाएं हलके हलके हाथ से इसको प्रेसीद करते रहें ताकि यहाँ से जो नस होत होती है वो कनेक्टेड होती है आपके दिमाग से माइंड से यानि कि सर से वो आपको धीरे-धीरे रहत देने लगेगी चलिए एक और आज के एपिसोड में हम आपको बता देते हैं कई बार क्या होता है कि जब हम इंटर्वियू देने कहीं जाते हैं या फिर स्टेज परफॉमेंस करने जाते हैं या कोई भी ऐसा कारे जिसमें की बड़े लोग हो या फिर बहुत ज्यादा लोग हो उनके सामने बोलना हो फॉर एक्जमपल क्लास में हमें बोलना हो इस पीच देनी हो तो हमारा नर्वस सिस्टम जो है एक्टिव हो जाता है जिसकी साधारन और सिंपल तरीका है आप अपने बाएं हाथ के अंगुठे को बाहर निकालिए अपने मूँ के पास ले जाए और उससे फूंक मारिए उस पे आप ऐसा तीन चार मिनट तक लगातार कीजिए अंगुठे पर फूंक मारते रहिए इसससे क्या होगा धिरे धिरे आप के शरीर में एक पोजेटिव एनरजी संचारित होने लगेगी और आप देखेंगे कि कुछ देर में आप शांत होते जाएंगे आपका दिमाग शांत होता जाएगा और कैसी भी परिस्थिती हो अगर आपका दिमाग एक्टिव मोड में है आपका मन चित दिमाग शांत है त लेकिन एन वक्त पर वो परफॉम नहीं कर पाते हैं जितनी के उनसे उमीद की जाती है तो ये इसी वज़य से होता है क्योंकि नर्वस सिस्टम जो है बहुत डिस्टर्ब करता है तो इसको कंट्रोल करने के लिए ये बहुत ही साधारन और अच्छा तरीका है वैसे तो कहते है के इंटर्विव पर जाने से पहले एक ग्लास पानी पिलीजे ठंधा ये भी बहुत बहतर उपाय है लेकिन मान लीजे पानी वहाँ पर ना पिना हो या ना हो तो ये सबसे सिंपल तरीका है बाएं हाथ के अंगुठे पर फूंक मारी एक से डेढ़ मिनट तक आप अधि महतोपून जहनकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों